अगर आपके पसु ने पलेजंटा या जेर खा लेगा, तो ऐसे में आपको घपरानी के अपस्ता नहीं होती। अगर आपका पसु का स्वास्थय काफी अच्छा है, उसका हाजमा श्ट्रोंग है तो जेर को ऐसे पचा लेगा। लेकिन अगर आपका पसु कमजोर है तो ऐसे में आपको शिर्फ अपने पसु को 200 ग्राम निमुगा रस पिलाना है। तो आपके पसु के अंदर जाकर उसके हाजमे को ठीक कर देगा और उसकी जेर है उसकी अपलेजन्ट है उसको गला देगा। जिससे आपका पसु को हजम कर जाएगा उसका स्वास्थय कुरा सही होगा। धन्यवाल।